एक बार एक केकड़ा समुंदर के किनारे अपनी मस्ती में चला जा रहा था और बीच पीच में पिछे मुड़कर वो अपने पैरों के बड़े निशान भी देखता जाता वो थोड़ा आगे बढ़ता फिर मुड़कर पैरों के निशान देखता और उससे बने डिजाइन को देखकर बड़ा खुश हो जाता इतने में एक तेज लहर आई और उसने उसके पैरों के सब निशान मिटा दिये इस पर केकड़े को बड़ा गुसा आया उसने लहर से बोला मैं तो तुझे अपना मित्र मानता था पर तुमने ये क्या किया मेरे बनाए सुन्दर पैरों के निशान को ही मिटा दिया कैसी दोस्त हो तुम केकड़े की बात सुनकर लहर बुली वो देखो पीछे से मचवार आ रहे हैं और वो पैरों के निशान देखकर ही केकड़े को पकड़ रहे हैं मेरे दोस्त तुमको वो पकड़ना लें बस इसलिए मैंने तुम्हारे पैरों के निशानों को मिटा दिया है। सच यही है कि कई बार हम सामने वाले की बातों को समझ नहीं पाते और अपनी सोच के अनुसार उसे गलत समझ लेते हैं। जबकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, अपने मन में किसी के लिए बुरा भला सोचना जुरती नहीं है।